हालो मैं डियर फ्रेंस कैसे वह आप लोग उम्मीद करता हैं आप लोग अच्छे और स्वास्त हूंगे आज हम लोग बिहार पुलिस कॉंस्टेवल एक्जाम एक माई दुहार दस में गनीच से पूछेगे सारे पुरस्ण को विल्कुल वेसिक से समझते वेस स्वाल्व करेंगे आज का ये क्लास पुर्विया से ये क्लास का दूसरा क्लास है अगर आपने इस से पहले के क्लास को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है उस लिंक पे क्लिक करके उस क्लास को भी देख लीजिए तो आईए हम लोग आज के class को शुरू करते हैं पहला question है 70,000 रुपिये के stock से 2% की दर पर आए होगी बहुत ही simple question है percentage का समझेगा question में आप से पूछा गिया है 70,000 रुपिया का 70,000 रुपिया का 2% कितना होगा तो यहां पर समझेगा percentage आटाएंगे कितना आजाएगा नीचे आजाएगा 100 00,000 से 00,000 खतम हो जाएगा 700 को multiply करेंगे 2 से कितना आजाएगा 1400 आजाएगा इसको solve करने के बाद option number C हो जाएगा right answer समझ में आगिया अगला question है एक आयताकार हॉल की लंबी भुजा 24 मीटर तथा इसके विकर्ण की लंबाई 26 मीटर है तो इसका छेतरफल क्या होगा बहुत आसान question है इस question को समझेगे figure से इस आयताकार हॉल की लंबाई कितना दिया गया इस आयताकार हॉल की लंबाई दिया गया 24 मीटर इसके बाद विकर्ण की लंबाई दिया गया है 26 मीटर आपको पता हॉनी चाहिए आयत का छेतरफल बराबर क्या होता है आयत का छेतरफल बराबर होता है लंबाई गुना चोराई जिसमें आपको लंबाई दिया गया है चोराई नहीं दिया गया है तो यहां पर आपको निकलना परेगा चोराई तो चोराई कैसे निकलना है समझेगा चोराई निकलने के लिए आपको करना परेगा 26 का स्कुएर इसमें से मैनस करना परेगा 24 का स्कुएर इसके उपर लगाना है रूट 26 का स्कूर होता है 676 इसके बाद 24 का स्कूर होता है 576 इसको मैनस करेंगे कितना आ जाएगा 676 में से 576 गटाएंगे संक्यां आ जाएगा 100 और रूट से बाहर निकालेंगे कितना आ जाएगा संक्यां आ जाएगा 10 10 क्या आया है 10 आया है 4 और आपको पता है आयत का छेतरपल बरावर होता है लंबाई गुना 4 तो लंबाई आपको दिया गया है 24 और 4 दिया गया है 10 इसको multiply करेंगे कितना आ जाएगा 240 आ जाएगा option number B हो जाएगा साइ अंसर समझ में आ गया अगला कुछ चना है एक विरिताकार पहिए कि तीरजिया 1.75 मीटर है तो 11 किलो मीटर की दूरी तै करने में या कितना चक्कर लगाएगा बहुत यासन कुछ चना है इसको भी फिगर से समझे इस विरिताकार पहिए कि तीरजिया कितना दिया गया है तीरजिया दिया गया है 1.75 मीटर जब आप इस सरकल के चारो तरप एक चक्कर लगाते हैं तो कितना दूरी तै कीजिएगा एक चक्कर में आप दूरी तै कीजिएगा इसके परिदी के बराबर तो विरित का परिदी बराबर क्या होता है विरित का परिदी बराबर होता है 2 pi r तो एक चक्कर में ताय किया गया दूरी हो जाएगा 2 pi r के बराबर इसके बाद समझेगा इसको आगे solve करेंगे क्या आजाएगा 2 आजाएगा pi का मान होता है बाइस अपन में 7 और आपको रेडियस कितना दिया गया है रेडियस आपको दिया गया है 1.75 पोइंट को अटाएंगे नीचे आ जाएगा 100, 25 से काटेंगे 4 बार में कर जाएगा 100 इसके बाद 175 कर जाएगा 7 बार में और 7 से 7 कर जाएगा 2 से कर जाएगा 4 दो बार में और 22 से 11 बार में तो एक चक्कर बराबर क्या आगिया एक चक्कर बराबर आगिया 11 मीटर समझ में आ रहा है एक चक्कर बराबर आगिया 11 मीटर इसके बाद समझेगा कोईस्चन में कहा गिया 11 km की दूरी तै करने में यह कितना चक्कर लगाएगा तो सबसे पहले आपको 11 km दिया गया इसको मीटर बनाने के लिए 1000 से करना पड़ेगा multiply और इसको आपको divide करना पड़ेगा 11 से एक चकर में कितना दूरी तै कर रहा है एक चकर में 11 मीटर की दूरी तै कर रहा है 11 से 11 कर जाएगा तो चकरों की संक्यां आ जाएगा 1000 तो option नमबर C में आपको दिया गया 1000 यह हो जाएगा इस question का सही answer समझ में आ गया अगला question है यदि एक घान की परतियक भुजा को 50% बढ़ा दिया जाए तो उसके परिष्टिया शेत्रफल में परतिसत विर्दी होगी बहुत ही simple question है इस question को हम लोग 2 concept से समझेंगे जिसमें पहला concept को समझा रहा है समझेगा question में कहा गया है परतियक भुजा को 50% बढ़ा दिया जाए इसका मतलब भुजा पहले कुछ रहा होगा पहले भुजा की लंबाई हम मन लेते हैं 10 मीटर है आप कुछ भी मान सकते हैं मानने के लिए आप सोतंतर है तो इसका शेत्रफल क्या हो जाएगा गन का पिरिष्टिया शेत्रफल बरावर होता है 6 गुना भुजा आए सकुवाइर छेत्रफल बरावर क्या होता है 6 गुना भुजा आए सकुवाइर अब इसके जगा पे इसका वैलू रखिए 6 आ जाएगा एक जगा पे वैलू कितना है 10 मानने है तो 10 मल्टिपलाई 10 हो जाएगा इसके बाद आगे समझिएगा इसके बाद आपको इस भुजा की लंबाई में 50% इंक्रीज करना है तो 10 में 50% इंक्रीज करेंगे क्या आ जाएगा 10 में आपको 50% इंक्रीज करना है तो 150 अपोन में आ जाएगा 100 00 से 00 कर जाएगा संक्या आ जाएगा 15, 50% increase करने के बाद भूजा की लंबाई क्या आ राए, भूजा की लंबाई आ राए 15, यहां तक आप लोगों को समझ में आ गया, इसके बाद समझ यह आगे 50% increase करने के बाद भूजा की लंबाई आ आ गया 15, अब आपको इसका निकालना है शेत्रफल बराबर क्या होता है शेत्रफल बराबर होता है 6 गुना भूजा है स्कुवाइर गन का पिरिष्टी है शेत्रफल बराबर होता है 6 गुना भूजा है स्कुवाइर 6 के जगा पे 6 आ जाएगा इसके बाद भूजा आया है 15 तो यहाँ पे आजाएगा 15 इसको आपको दो बार multiply करना है समझ में आ रहा है इसके बाद समझिएगा यहाँ पे देखिए 6 इसमें भी है इसके बाद 6 इसमें भी है इसको आपको काड़ देना है ताकि आप calculation से बच पाए अब यहाँ पे देखिए 10 को multiply करेंगे 10 से कितना आ जाएगा 100 आ जाएगा यहाँ से इसके बाद 15 को 15 से multiply करेंगे कितना आ जाएगा 225 आ जाएगा तो संख्या 100 से 225 हो गया है कितना increase हुआ है संख्या increase हुआ है 125 आप्सन नम्मर D हो जाएगा right answer यह तो हो गया पाला concept इसके बाद समझेए दूसरा concept क्या है इस question को solve करने का समझेएगा question में कहा गया है गन की परतियक भुजा को 50% बढ़ा दिया जाए तो बढ़ाने के case में जितना बढ़ाया जाएगा उतना आपको plus करना है 50 बढ़ाया जादा इसलिए आपको plus का 50 करना है इसमें आपको plus का 50 एक बार और करना है इसके बाद plus कीजिए 50 multiply 50 करना है इसके नीचे आ जाएगा 100 समझ में आ रहा है double 0 से double 0 कट जाएगा इसके बाद plus का 50 plus का 50 यहां से आ जाएगा एक सो इसके बाद प्लस कीजिए यहां से आजाएगा इन दोनों को मल्टिप्लाइ करने के बाद आजाएगा 25 तो 125 आजाएगा इस question का right answer option number D हो जाएगा correct answer समझ में आगिया दोनों concept आप लोगों को अगला question है सरलिकरन के पश्चात निमलिखित का मान क्या होगा बहुत ही आसान question है इसको आपको multiply करके बताना है तो समझिएगा इसको ध्यान से यहाँ पे देखिए संख्या दिया गया 3 और यहाँ पे इस bracket में संख्या दिया गया 18 इन दोनों को आपस में multiply करेंगे कितना हाजाएगा संख्या आजाएगा 54 इसके बाद यहाँ पे आपको दिया गया x के power में 4 तो x के power में 4 लिखना है इसके बाद इस bracket में आपको दिया गया X के पावर में 3 इन दोनों को एक साथ लिखना है इसके बाद आपको दिया गया इस ब्रैकेट में Y के पावर में 3 तो यहां पर आ जाएगा Y के पावर में 3 और इस ब्रैकेट में आपको दिया गया Y के पावर में 5 इसके बाद आपको लिखना है Y के पावर में 5 इसके बा जब भी आधार सेम हो तो गुना में पावर क्या होता है? गुना में पावर को जोरा जाता है तो 3 के पावर में आ जाएगा यहाँ पे 5 इसी concept को आपको यहाँ पे यूज करना है समझियेगा यहाँ पे संख्या दिया गिया है 54 तो 54 लिखना है इसके बाद X के पावर में 4 और यहां पे दिया गया X के पावर में 3 दोनों के पावर को जोरेंगे कितना आ जाएगा X के पावर आ जाएगा 7 इसके बाद आपको दिया गया Y के पावर में 3 और यहां पे दिया गया Y के पावर में 5 दोनों के power को जोरेंगे संक्यां आ जाएगा तो कौन सा option में दिया गया इस तरह से option नम्मर B में आपको दिया गया यही हो जाएगा इसका correct answer समझ में आ गया अगला question है geometry से question है यदि A B तथा C D एक दूसरे को O बिंदू पे काट रहा हो तथा angle A O C बराबर 30 degree हो तो angle A O D का समतुल मान क्या होगा आप से पूछा जा रहा angle A O D का समतुल मान किसके बराबर है समझ येगा इसको figure से यहाँ पे देखिए यह है line A और B इसके बाद यह line है C और D दोनों line एक दूसरे को कहाँ पे काट रहा है इसके बाद question में कहा गिया है angle A O C बराबर है 30 degree ये angle आपको दिया गिया है 30 degree ये angle 30 degree का है तो ये angle कितना degree का हो जाएगा ये भी हो जाएगा 30 degree का इसके बाद बराबला angle कितना degree का हो जाएगा ये angle हो जाएगा 150 degree का concept को समझ येगा किसी भी एस्टियेट लाइन पे कितना डिरी का एंगल होता है किसी भी एस्टियेट लाइन पे 180 डिरी का एंगल होता है जिसमें आपको 30 डिरी का ये एंगल दिया गिया है तो बाकी ये एंगल हो जाएगा 150 डिरी का इसके opposite में ये angle कितना degree का बनेगा ये भी बनेगा 150 degree का यहां तक समझ में आ गिया इसके बाद समझिएगा angle AOD बरावर कितना आ गिया angle AOD बरावर आ गिया है 150 degree इस 150 degree के बरावर में देखना है किसका value आएगा तो यहां पे option एको चेक किजिए दो multiply किजिए angle BOD बरावर कितना आ गिया है angle BOD बरावर आ गिया है 30 degree 30 से इसको multiply करेंगे 60 आ जाएगा देर सो के बरावर में नहीं आ रहा है इसलिए option A हो जाएगा गलत option D को चेक किजिए 5 multiply किजिए 30 कितना आ जाएगा इन दोनों को multiply करेंगे कितना आ जाएगा multiply करने के बाद आ जाएगा 150 degree दोनों का value कितना आ रहा है दोनों का value सेम आ रहा है इसलिए option D हो जाएगा correct answer समझ में आ गिया अगला question है संचाई बारामबरता वक्र का परयोग किया जाता है प्राप्त करने के लिए संचाई बारामबरता का परयोग किया जाता है माधिका निकालनी के लिए option number C हो जाएगा correct answer इस class में इतना ही मिलते हैं लोग अगले class में previous year के question के साथ तब तक के लिए चैनल पर नहाएं तो चैनल को subscribe कर लिजे ताकि आपको इसी तरह आगे का class continue मिलता है